हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। मैं TK Jangid, nursing officer Safdarjung hospital, और आपके लिए लेके आया हूँ NORCET result का फुल ANALYSIS। तो इसमें आपके जैसे कि आपको पता है नॉर्सेट का रिजल्ट आ चुका है और कल इसका रिजल्ट आ गया था। तो अब बहुत लोगों को कंफ्यूजन है कि इस लिस्ट में क्या है, कैसे रिजल्ट आया है। तो इस बार थोड़ा रिजल्ट है वो बोल सकते हैं कि थोड़ा टिपिकल ही है, अलग ही तरीके आया है, जिसमें बहुत सारे लोग तो क्वालिफाई नहीं कर पाए इस एग्ज़ाम को, आ, क्योंकि एग्ज़ाम का पैटर्न तो थोड़ा सा हार्ड था, उस वजह से सब लोग क्वालिफाई भी नहीं कर पाए हैं, बहुत कम लोगों ने क्वालिफाई किया है। तो अब यहाँ पर हम देखते हैं कि कौन से यहाँ पर डेंजर जोन में है और किसका सिलेक्शन यहाँ पर हंड्रेड परसेंट है। तो हम बात करते हैं एक एक करके। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, ये आपकी जो अभी जो जैसा कि रिजल्ट आया है, तो इस रिजल्ट के अकॉर्डिंग जो हम बात करें, सारी कैटेगरी वाइज की बात करें तो यूआर और ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर फिफ्टी परसेंट जो थी वो आपको जो कि क्वालिफाइंग क्राइटेरिया था, ओबीसी का फोर्टी फाइव था, एससी एसटी का फोर्टी, और यूआर जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है उनके लिए फोर्टी फाइव, और ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी का कोई कैंडिडेट था नहीं यहाँ पर। ओबीसी पीडब्ल्यूडी के लिए फोर्टी वन पॉइंट फाइव है और एससी पीडब्ल्यूडी के लिए forty four point one six था और एसटी पीडब्ल्यूडी के लिए थर्टी एट पॉइंट सिक्स था। तो ये इस तरह से आपका जो क्वालिफाइंग क्राइटेरिया था। उसके बाद में ये इस तरह से टोटल जो हम जो यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीन में, ये जो टोटल कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर क्वालिफाई करे हैं, यानी इस एग्जाम में टोटल दो हज़ार छः सौ अड़सठ लोगों ने ही क्वालिफाई किया है, यानी सब लोगों ने यहाँ पर क्वालिफाई भी नहीं किया है, इतने लोगों ने ही क्वालिफाई किया है और सीट बहुत ज़्यादा थी। लेकिन अब देखो क्या होता है, क्या उन सीटों पर आ, सबको सिलेक्शन होगा या क्या होगा, अब यहाँ पर ये सोचने वाली बात है। तो उस पर हम डिस्कस करते हैं, थोड़ा सा आगे चलते हैं। सबसे पहले हम बात करें, ये आपकी CENTRAL GOVT की सीटें हैं वो कुछ इस तरह से है आपकी। टोटल हम बात करें, देखिए ये आपको आप यहाँ पर देख सकते हो, ये लेडी हार्डिंग की है और लेडी हार्डिंग की टोटल फिफ्टी टू सीट्स हैं। वहीं सफदरजंग हॉस्पिटल और डॉक्टर आर एम एल ये टोटल सीट है। तो इनकी अगर हम बात करें तो यूआर की टोटल जो CENTRAL GOVT के हॉस्पिटल हैं इनकी बात करें तो टोटल वन नाइन्टी थ्री, ईडब्ल्यूएस की थर्टी थ्री और ओबीसी की सेवेंटी फोर प्लस हैं और एससी की यहाँ पर ट्वेंटी एट हैं और नाइनटीन है। तो ये यहाँ पर कुछ रिजल्ट को वेरी कर सकती हैं जो हम डिस्कस करेंगे इसमें कि कैसे क्या होने वाला है। उसके बाद में हम बात करें तो ये AIIMS की सीटें हैं आपके सामने, तो ये यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि पहले सबसे पहले जो लिस्ट आई थी उसमें यहाँ पर तीन हज़ार पचपन तो AIIMS की सीटें थी टोटल। उसके बाद में हम बात करें तो ये आपकी वन एट्टी ये जो मंगलागिरी की ऐड हो गई थी और हंड्रेड सीट है जो गुवाहाटी की ऐड हो गई थी, तो वन एट्टी मंगलागिरी की ऐड हुई थी, लेकिन उससे पहले भी यहाँ पर मंगलागिरी की वन सेवनटीन सीटें थी। तो ये थोड़ा माइनस कर लो, मतलब अप्रोक्स बात करें तो जो सीटें हैं वो आप देख सकते हैं। आ, एक बार मैं इसको हटा दूं, चलो ये यहाँ पर हट नहीं पा रहा, ओके हट गया। यहाँ पर देख सकते हैं तीन हजार पचपन तो सीटें पहले से थी, उसके बाद में आप अप्रोक्स डेढ़ सौ सीटें और ऐड कर लो तो आ, हो जाएगी इकतीस सौ और बत्तीस सौ, बत्तीस सौ के समथिंग अप्रोक्स सीटें तो यही हो गई। उसके बाद में कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट की भी सीटें हैं, तो इस तरह से हम बात करते हैं इतनी सीटें थी लेकिन यहाँ पर क्वालिफाई कम बंदों ने किया, तो अब क्या होने वाला है तो देखते हैं। तो सबसे पहले तो हम बात करें कि मेल कैंडिडेट हैं कौन-कौन यहाँ पर क्वालिफाई करे हैं। देखिए यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हम देखते हैं। तो यूआर के जितने भी कैंडिडेट थे जिन्होंने यूआर से अप्लाई किया है उनकी अगर हम बात करें तो कट ऑफ जैसा कि आपको पता है फिफ्टी थी, तो उसमें जितने भी यूआर कैंडिडेट थे जिन्होंने कट ऑफ को क्रॉस कर लिया है वो सबका सिलेक्शन यहाँ पर हंड्रेड परसेंट है। यहाँ पर हंड्रेड परसेंट वो सीटें हैं उनकी कंफर्म है, और यहाँ पर सीटें हैं वो वेकेंट भी रहने वाली है। यहाँ पर सीटें वेकेंट भी रहने वाली है क्योंकि यहाँ पर सीटें 244 थी और इतने लोगों ने यहाँ पर क्वालिफाई भी नहीं करा है। यूआर का जो 50% वाला क्राइटेरिया है उसको क्वालिफाई भी नहीं किया है, इसलिए बहुत कम है यहाँ पर यूआर। तो यूआर की सीटें हैं वो आपकी वेकेंट रहने वाली हैं, सारी भरने भी नहीं वाली है क्योंकि यहाँ पर हम आगे बात करते हैं। फिर ईडब्ल्यूएस की जो हम बात करें कट ऑफ थी वो यहाँ पर 50 थी, और अगर हम बात करें तो जितने भी ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट हैं जिन्होंने भी क्वालिफाई किया है सबका सिलेक्शन है यहाँ पर हंड्रेड परसेंट। जो लिस्ट में नाम है उनका उनका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन है। और 55 यहाँ पर सीटें अप्रोक्स देखने को मिल रही है, लेकिन ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट की बात करें तो अप्रोक्स 20 के समथिंग ही आ, लोगों ने क्वालिफाई किया है। तो यहाँ पर भी सीटें हैं वो खाली रहने वाली हैं। जो ईडब्ल्यूएस की सीटें भी यहाँ पर वेकेंट देखने को मिलेगी क्योंकि इतने लोगों ने क्वालिफाई नहीं किया है यहाँ पर। फिर हम आगे चलते हैं ओबीसी। ओबीसी की कट ऑफ की बात करें तो यहाँ पर मिनिमम, मिनिमम जो सॉरी क्वालिफाइंग क्राइटेरिया था, मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया था, क्राइटेरिया था वो यहाँ पर 45% था। तो यहाँ पर देखिए, देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, ओबीसी के कैंडिडेट ने कुछ ज्यादा नहीं क्वालिफाई कर लिया है, लेकिन इतनी सीटें यहाँ पर अवेलेबल है नहीं। तो अब हम बात करते हैं देखिए क्या होने वाला है यहाँ पर। तो जो आपके पांच सौ चौवन रैंक तक है, जिनकी ओबीसी में अगर बात करें पांच सौ चौवन तक जिसकी रैंक है वो तो AIIMS की लिस्ट के अकॉर्डिंग जो यूआर क्वालिफाई कर जाएगा। जिनकी रैंक अंडर, रैंक अंडर 554 है वो यूआर को क्वालिफाई करेंगे, वो यूआर से क्वालिफाइड होने वाले हैं यहाँ पर। और उसके बाद में टिल 1060 है, 1060 तक जिनकी रैंक है वो भी 100% क्वालिफाई है AIIMS की, AIIMS की सीटी के अकॉर्डिंग। उसके बाद में यहाँ पर 74 प्लस और कैंडिडेट हैं जो यहाँ पर क्लियर हो सकते हैं। 1060 तक तो क्लियर है 100% AIIMS के अकॉर्डिंग। उसके बाद में जो 74 सीटें हैं वो भी ओबीसी की हैं यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट में, तो एक हज़ार के बाद में 1060 के बाद में 74 कैंडिडेट हैं, इनका भी यहाँ पर नंबर आ सकता है। तो यहाँ पर AIIMS के अकॉर्डिंग 1060 तक 100% है, उसके बाद में 74 प्लस तक भी यहाँ पर चांसेस हैं, उनका 90% चांसेस हैं, उनका सिलेक्शन हो जाएगा 74% का भी। उसके बाद में आगे चलते हैं, आगे इसकी में बात करें तो टोटल सीटें हैं वो यहाँ पर 154 प्लस ओबीसी मेल की सीटें अगर AIIMS में बात करें तो 154 ही देखी गई है, और सेंट्रल गवर्नमेंट में जिनकी सीटें 74 है, तो आप यहाँ पर मैंने जो रैंक बताई है 1060 तक तो कंफर्म सिलेक्शन है 100% ओबीसी कैंडिडेट का, male candidate, OBC male candidate का। उसके बाद में यहाँ पर 74 सीटें जैसा कि मैं बता रहा हूँ आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट की हैं, तो इसके अकॉर्डिंग 74 को आप और ले सकते हो। लेकिन यहाँ पर जो 1060 तक हैं वो तो AIIMS से ही 100% सिलेक्शन है। आगे वाला यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि उनका 90%, 74 का 90% सिलेक्शन है, 10% चांसेस कम है। आगे हम चलते हैं, उसके बाद वाले जो हैं वो डेंजर जोन में है, तो हम बोल सकते हैं ओबीसी है, ओबीसी मेल कैंडिडेट हैं वो डेंजर जोन में है, ये जो यूआर सेफ में है, यूआर सेफ में है और ईडब्ल्यूएस भी सेफ में है। जो ओबीसी मेल कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर डेंजर जोन में है। उसके बाद में हम एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी कैटेगरी के मेल हैं, मेल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर 40% जो था क्राइटेरिया था मिनिमम, तो उनको क्वालिफाई बहुत ज्यादा लोगों ने किया है। और यहाँ पर सीटों की बात करें तो 79 सीटें थी सिर्फ मेल कैंडिडेट एससी कैटेगरी की, तो उसमें जो 564 तक जो रैंक है, जिसकी अंडर 564 जिनकी अंडर रैंक है वो तो यूआर से क्वालिफाइड है। एससी कैंडिडेट यूआर से क्वालिफाइड होंगे जिनकी रैंक 564 के अंडर है। उसके बाद में हम बात करें चौदह सौ बयालीस, चौदह सौ बयालीस रैंक तक जो भी कैंडिडेट हैं एससी कैटेगरी के जो भी कैंडिडेट हैं उनका भी 100% सिलेक्शन है, 100% सिलेक्शन है। उसके बाद में 28 ऊपर के पर्सन हैं उनका यहाँ पर 90% आप ले सकते हो, यानी जिनकी रैंक इनके बाद में है 1442 के बाद में है उनके 28 कैंडिडेट आप और प्लस कर सकते हो, लेकिन उनका 90% चांस है। तो यहाँ पर जो 100% है वो आपके 1442 तक पूरे 100% सेफ हैं। उसके बाद वाले आपके जो हैं यहाँ पर पहली लिस्ट के अकॉर्डिंग हम बात कर रहे हैं, पहली लिस्ट में यहाँ पर सेवेंटी, ट्वेंटी एट तक ही है। उसके आगे भी हम बात करेंगे कि क्या होगा इनके साथ में, पहली लिस्ट में क्या होगा और दूसरी में क्या होगा, हम बात करने वाले हैं। तो पहले आप पहली लिस्ट की हम बात कर रहे हैं तो ये आप देख सकते हैं। उसके बाद में हम आगे चलते हैं, हम आगे बढ़ते हैं।
तो आगे हम बात करें ST ST candidate, ST male candidate की हम बात करें तो यहाँ पर मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया जो 40 था और यहाँ पर जिनकी रैंक तीन सौ इक्यासी, three eighty one, three eighty one के अंडर है, 381 के अंडर है, वो यूआर से क्वालिफाइड है, यूआर से 100% क्वालिफाइड है। और जो कैंडिडेट 2374 रैंक तक हैं वो भी आपके 100% सेफ हैं, 100% सेफ है। जिनकी रैंक 2374 तक है एकदम सेफ हैं। उसके बाद में आप 19 कैंडिडेट को और ले लो, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की है, इसमें 80-20 नहीं है, तो यहाँ पर आप 19 कैंडिडेट को और ले सकते हो। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो 19 कैंडिडेट और ले सकते हो, लेकिन यहाँ तक तो जो 100% सेफ हैं, उसके बाद में 90% चांसेस हो जाते हैं। और सीटें की बात करें तो यहाँ पर 42 प्लस सीटें आपकी जो है मेल एसटी कैंडिडेट की है यहाँ पर। अब हम आगे चलते हैं, फीमेल कैंडिडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो फीमेल कैंडिडेट में क्या-क्या, आ, जो आपको देखने को मिलेगी, क्या-क्या चेंजेस आपको देखने को मिलेगा। तो हम बात करते हैं फीमेल कैंडिडेट की, तो यूआर कैटेगरी की बात करते हैं तो यहाँ पर मिनिमम जो क्वालिफाइंग क्राइटेरिया था, मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया था वो यहाँ पर 50 था, वो यहाँ पर 50 था, 50 था यहाँ पर। और यहाँ पर जितने भी फीमेल कैंडिडेट हैं यूआर कैटेगरी से हैं वो यहाँ पर सभी के सभी क्लियर हैं। और जिन्हों जो भी कैंडिडेट हैं, जो भी कैंडिडेट हैं फीमेल कैंडिडेट यूआर से, वो 100% सेफ हैं, वो 100% सेफ है, बोल सकते हैं यूआर फीमेल हैं वो सेफ जोन में है, उनका सबका सिलेक्शन है जिनका भी लिस्ट में नाम है। उसके बाद में हम ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की तरफ चलते हैं, ईडब्ल्यूएस फीमेल कैंडिडेट की तरफ चलते हैं तो उनकी भी जो मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया था वो 50% था और सारी जो ईडब्ल्यूएस की फीमेल कैंडिडेट हैं वो क्वालिफाइंग हैं। यहाँ पर सीट की बात करें तो यूआर की सीटें 1000 प्लस हैं और यहाँ पर ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 227 प्लस सीटें हैं। ये AIIMS की सीटों की बात हो रही है ओनली, सेंट्रल गवर्नमेंट की सीटें मैंने नीचे अलग से दे रखी हैं। वहीं अगर ओबीसी फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पर जो यूआर फीमेल है वो भी सेफ है और ईडब्ल्यूएस फीमेल है वो भी सेफ है, सबका सिलेक्शन है जिनका भी इस लिस्ट में नाम है। उसके बाद में ओबीसी फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो ये यहाँ पर जितनी भी फीमेल कैंडिडेट हैं यहाँ पर क्राइटेरिया था जो 45% था, 45% में जितनी भी फीमेल कैंडिडेट हैं वो सबकी सब यहाँ पर क्लियर हैं। और जिनकी अंडर जिनकी अंडर 565 रैंक है वो यूआर से क्वालिफाइड हैं, वो यूआर से क्वालिफाइड होने वाली हैं और बाद में जो ओबीसी कैटेगरी से उनको सीट मिल जाएगी। तो सारी फीमेल हैं जितनी भी हैं वो सारी सेफ हैं, सेफ जोन में है। सीटों की बात करें तो फीमेल की 644 सीटें थी और यहाँ पर भी सीटें वेकेंट, ये तीनों की सीटें वेकेंट रहने वाली हैं, तीनों की सीटें यहाँ पर वेकेंट रहने वाली हैं। जितना भी लिस्ट में नाम है सबका सिलेक्शन है। अब यहाँ पर एससी और एसटी कैंडिडेट की हम बात करते हैं तो एससी फीमेल कैंडिडेट की बात करते हैं तो मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया था 40 था, उसमें अब बात करते हैं जो अंडर, जिनकी रैंक अंडर 549 है, जिनकी रैंक अंडर 549 है, वो यूआर से क्वालिफाइड हैं, वो यूआर से क्वालिफाइड है, उनकी सीट, उनको यूआर से सीट मिलने वाली है। और जो बाकी हम बात करें 2209 तक रैंक हैं, वो यहाँ पर फीमेल हैं, वो डेंजर जोन में हैं। वो यहाँ पर हम बोल सकते हैं टिल दो हजार, आ, 2209 तक तो 100% क्वालिफाइड हैं, 100% क्वालिफाइड हैं। उसके बाद में एससी कैटेगरी की 28 सीट यहाँ पर, जैसा कि आप देख सकते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट की सीटें हैं ये वेरी कर जाएगी आगे के, तो हम बोल सकते हैं इसके बाद में जो 28 कैंडिडेट हैं एससी के, उनका भी सिलेक्शन यहाँ पर होने वाला है। लेकिन यहाँ पर जो आगे के कैंडिडेट हैं, यहाँ पर बहुत ज्यादा लोगों ने क्वालिफाई किया है, तो ये यहाँ पर डेंजर जोन है। एससी की फीमेल कैंडिडेट ने बहुत ज्यादा ने क्वालिफाई किया है। देखिए दोस्तों, अब मैं यहाँ पर बता रहा हूँ आपको, आप नेगेटिव मत लेना इस बात को, क्योंकि मैं जो भी बता रहा हूँ यहाँ पर ट्रुथ बता रहा हूँ। अगर मैं आपको झूठ बोल के, अगर मैं आपको झूठ बोल के यहाँ पर बता दूंगा कि आप सबका यहाँ पर सिलेक्शन है, तो यहाँ पर आपके साथ में अभी एक मिनट के लिए आपको खुशी मिल सकती है, लेकिन बाद में आपको यहाँ पर बहुत दुख होगा। तो यहाँ पर जो ट्रुथ है, ये रिसर्च के बाद में मैंने 4 से 5 घंटे की मैंने रिसर्च करी है, उसके बाद में ये लिस्ट आपके सामने लेके आया हूँ। तो ये जो भी है यहाँ पर ट्रुथ है, और अब मैं यहाँ पर कुछ भी गलत नहीं बताने वाला हूँ। मैं यहाँ पर ऐसे कि मेरे यहाँ पर मेरे वीडियो को सबसे ज्यादा देखे, इसलिए मैं झूठ बोल दूंगा कि सबको, स्टूडेंट को सबको अच्छा लगता है, कोई बोलता है कि तुम्हारा सिलेक्शन, अगर रियल में उसका सिलेक्शन नहीं हो रहा फिर भी उसको बोलता है कि तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा, तो उसको अच्छा लगता है और वो उसी चैनल पे फिर बाद में रहने की कोशिश करता है। लेकिन मैं यहाँ पर झूठा दिलासा नहीं देने वाला हूँ, जो क्लियर है वो यहाँ पर जो रिसर्च के बाद में मैं बता रहा हूँ, लेकिन आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपका इस लिस्ट में नाम है, आपने क्वालिफाई तो कर लिया, लेकिन यहाँ पर जो शॉर्ट लिस्टेड नहीं होंगे पहली लिस्ट में तो उनका आगे भी नहीं होगा, तो आगे चांसेज है वो कैसे है मैं बताने वाला हूँ। तो अभी जो पहली लिस्ट है उसके हम बात कर रहे हैं। पहली लिस्ट में जो आपके टिल 2209 तक कैंडिडेट हैं वो सारे क्लियर होने वाले हैं। और टोटल सीटें की बात करते हो, फीमेल की एससी की सीट 356 सीटें थी, 356 प्लस ये यहाँ पर 28 जो सेंट्रल गवर्नमेंट की सीटें हैं जिन पे 80-20 नहीं है, तो आप यहाँ पर आगे की सीटों को ले सकते हो, 28% को ले सकते हो, 90% चांसेस हैं उनके यहाँ पर। तो यहाँ पर ये जो क्लियर हो गया 2209 तक। उसके बाद में एसटी कैंडिडेट की बात करते हैं तो जो मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया था जो 40 था, और सारे जो फीमेल कैंडिडेट हैं एसटी कैटेगरी से वो यहाँ पर क्वालिफाइड हैं, जिनका भी नाम है एसटी कैटेगरी के फीमेल का, उनका सिलेक्शन यहाँ पर 100% है। और यहाँ पर जिनकी रैंक अंडर 559 है, अंडर 559 है, वो यूआर से क्वालिफाइड हैं, वो यहाँ पर यूआर से क्वालिफाइड हैं। और 157 की बात करें तो यहाँ पर सीटें यहाँ पर 157 है। सीटें की बात करें तो AIIMS के अंदर यहाँ पर एसटी फीमेल कैंडिडेट की 157 सीटें हैं। और यहाँ पर अब देख सकते हैं ये भी आपका सेफ जोन में है। तो डेंजर जोन की बात करें तो female SC candidate danger zone में है, और वहीं जो ओबीसी के मेल कैंडिडेट हैं वो डेंजर जोन में हैं और एसटी और एससी के भी जो मेल कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर डेंजर जोन में हैं। बाकी जिनका भी यहाँ पर लिस्ट में नाम है उन सबका सिलेक्शन होने वाला है दोस्तों। तो उसके बाद में आपकी नेक्स्ट लिस्ट आएगी, उसके अंदर जो मैं बता रहा हूँ आगे के जो बंदे, जो भी कैंडिडेट हैं आगे के, उनका यहाँ पर दूसरी लिस्ट में नाम आ सकता है। उसमें जितने लिस्ट में नाम है उनका 99% नंबर आ जाएगा आपका सेकंड लिस्ट में। लेकिन फर्स्ट लिस्ट की बात करें तो मैंने जो बताया है वही रहने वाला है, इससे ऊपर नीचे कुछ नहीं होगा। जो ऊपर नीचे होगा वो बस इतना ही होगा जो यहाँ पर दे रखा है। तो 99% जिनका भी नाम है उनका सेकंड लिस्ट में नंबर आ जाएगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर सेकंड लिस्ट में आपका नंबर आ जाएगा। तो सेकंड लिस्ट का आपको वेट करना है, सेकंड काउंसलिंग का वेट करना है। जब सेकंड काउंसलिंग होगी तो आपका नंबर जरूर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी कम लोगों ने क्वालिफाई किया है और बहुत सारे लोग ऐसे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पहले से जॉब कर रहे हैं, पहले से जॉब कर रहे हैं किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट में या फिर AIIMS में, और वो यहाँ पर दोबारा एग्जाम दे रहे हैं अपने घर के पास में जाने के लिए। तो ऐसी कंडीशन में अगर उनको नहीं मिलता है तो वो यहाँ पर जॉब जो है ज्वाइन नहीं करने वाले हैं, जिसकी वजह से सीट और वेकेंट रह जाएगी और आपका नंबर आ सकता है। अब आपकी कैटेगरी से कितने लोग ज्वाइन नहीं करते हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको सीट उनकी मिलेगी। तो ये आपको जो है पूरा रिजल्ट का ANALYSIS है। इसके बारे में और कुछ भी अगर आपको जानना हो तो आप बता सकते हैं, और यहाँ पर हम वीडियो लेके आएंगे जल्दी से कि आपको किसमें आपको सब प्रायोरिटी देनी है, AIIMS में जाना है या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट में जाना है, क्या सैलरी का फर्क है दोनों में, क्या वर्कलोड का फर्क है, क्या अदर फैसिलिटीज का फर्क है, सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं। AIIMS आपका ऑटोनोमस बॉडी है और सेंट्रल गवर्नमेंट का तो नाम ही सेंट्रल गवर्नमेंट का है, तो ये फुली गवर्नमेंट बॉडी है और AIIMS आपकी ऑटोनोमस बॉडी है, जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर आपको और कोई डिटेल चाहिए हो तो आप जरूर कमेंट करना, ताकि हम जल्दी से जल्दी आपके लिए और वीडियो लेके आए। Thank you for watching.